जेमॉल एप्लिकेशन में मोडिफाय डिस्प्ले और व्यू के स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है। इस टुटोरियल में हम निमन करना सीखेंगे। स्क्रीन पर मॉडल को रोटेट, जूम, मूव और स्पिन करना। व्यू को संशोधित करना। डिस्प्ले का स्टाइल बदलना, परमाणूं और बॉंड्स का कलर और साइज बदलना, इमेज को एक्सीज और बाउंड बॉक्स के साथ दर्शाना, इमेज को अनेक फाइल फॉर्मेट्स में सेव करना। इस टूटोरियल के अनुसरान के लिए आपको नेमन के साथ परिचित होना चाहिए, जेमॉल अप्लिकेशन विंडो और मॉडल किट फंक्शन प्रयोग करके मॉडल्स को बनाना और एडिट करना। यदि नहीं, तो संबंदित टूटोरियल के लिए क्रपया हमारी वेबसाइट पर जाएं। इस टूटोरियल को रिकॉर्ड करने के लिए मैं उप्योग कर रही हूँ, Ubuntu OS वर्जन 12.04, जेमॉल वर्जन 12.2.2 और जाबा वर्जन 7। मैंने पैनल पर 2 क्लोरो, 1 प्रोपेनॉल के मॉडल के साथ एक नई जेमॉल विंडो खोली है। इस्ट्रक्चर के बहतर द्रश्य के लिए हम मॉडल को रोटेट और जूम कर सकते हैं। मॉडल को रोटेट करने के लिए टूल बार पर रोटेट मॉलिक्यूल आइकन पर क्लेक करें। मॉडल पर क्लेक करें और देखें कि करसर हैंड आइकन में बदलता है। माउस बटन को पकड़ें, पैनल पर माउस को खीचें। आप देख सकते हैं कि model rotate हो रहा है Zoom in और zoom out के लिए panel पर करसर रखें Zoom out के लिए mouse wheel को उपर और zoom in के लिए नीचे move करें Panel पर model को move करने के लिए cursor को model पर रखें Keyboard पर shift बटन को पकड़ें Double click करें और mouse खीचें विस्तरत विवरन के लिए pop-up menu में उपलब्द mouse manual को देखें Pop-up menu खोलें और नीचे about तक जाएं फिर jmall 12.2.2 सेलेक्ट करें और mouse manual पर क्लिक करें यदि आप internet से जुड़े हुए हैं Mouse manual के साथ एक web page स्क्रीन पर दिखाई देता है Pop-up menu से exit के लिए पैनल पर क्लिक करें पैनल पर अनू को स्वचारेश रूप से spin करने के लिए pop-up menu खोलें नीचे spin तक जाएं और फिर on विकल पर क्लिक करें हम देख सकते हैं कि पैनल पर model spin हो रहा है spin को बंद करने के लिए pop-up menu फिर से खोलें नीचे spin तक जाएं और off पर क्लिक करें एक नियादकार्य में 2-Cloro-3-Iodo-pentane का model बनाएं pop-up menu में spin विकल्प जाचें spin के दिशा Z-axis और rate of spin 40 से बदलें संकेत pop-up menu में set Z-rate विकल्प प्रयोक करें आपका पोण नियादकार्य निमनप्रकार देखना चाहिए अब हम view menu के बारे में सीखते हैं menu बार पर view menu model को विभिन एंगल्स से देखने के विकल्प रखता है view menu पर क्लिक करें menu में देखें और उपलब्ध विभिन विकल्पों में से चुनें उधारन के लिए मैं top view चुनूंगी top विकल्प पर क्लिक करें स्क्रीन पर image प्रदर्शित करती है कि top से अनुक कैसा दिखता है हम इस view को image की तरहां विभिन फाइल फॉर्मेट में सेव कर सकते हैं सेव करेंट व्यू एजन इमेज आइकन पर क्लिक करें सेव डायलोग बॉक्स दिखता है फाइल फॉर्मेट सेलेक्ट करने के लिए इमेज टाइप के विकल्पों में देखें मैं JPEG फॉर्मेट सेलेक्ट करूंगी उस फोल्डर को खोलें जिसमें आप फाइल सेव करना चाहते हैं मैं इसे डेस्टॉप पर चाहती हूँ डेस्टॉप सेलेक्ट करें और ओपन बटन पर क्लिक करें फाइल नेम टेक्स बॉक्स में टाइप करें टू क्लोरो वन प्रोपेनॉल फाइल्स ओफ टाइप पर जाएं और JPEG सेलेक्ट करें सेव बटन पर क्लिक करें अब इमेज डेस्टॉप पर JPEG फॉर्मेट में सेव होगी। आणविक मॉडल के प्रदर्शन के स्टाइल को विभिन तरीकों से रुपांत्रित किया जा सकता है। यदि आवश्यक हो तो इस अनू में परमानू और बॉंड्स के कलर और साइस को बदला जा सकता है। हमारे पास अनू या सिलेक्ट सेट में सारे परमानू को रुपांत्रित करने का विकल्प है। पैनल पर मॉडल का डिपॉल्ट डिस्प्ले बॉल एंड स्टिक का है। डिस्प्ले को CP के स्पेस फिल में बदलने के लिए पॉप अप मेन्यू खोले। सिलेक्ट पर जाएं और पूरे अनू को संशोदित करने के लिए औल पर क्लिक करें। पॉप अप मेन्यू दुबारा खोलें। नीचे स्टाइल तक जाएं। सब मेन्यू से स्कीम सिलेक्ट करें। और CP के स्पेस फिल विकल्पर क्लिक करें। स्क्रीन पर मॉडल CP के स्पेस फिल में बदल गया है। अब हम इसे वापस बॉल एंड स्टिक मॉडल में बदलते हैं। अब पहले की तरह ही समान स्टेप्स का अनूसरन करते हैं। पॉप अप मेन्यू खोलें। नीचे स्टाइल तक जाएं। स्कीम सलेक्ट करें और बॉल एंड स्टिक विकलप पर क्लिक करें। अब मॉडल बॉल एंड स्टिक स्टाइल डिस्प्ले में बदल गया है। मेन्यू बार पर पॉप अप मेन्यू और डिस्प्ले मेन्यू का प्रेयोग करके भी बॉन्स के साइज को बदला जा सकता है। डिस्प्ले मेन्यू पर क्लेक करें और बॉन्ड सिलेक्ट करें। सब मेन्यू एंग्स्ट्रॉम यूनिट्स में अलग-अलग साइज, डायमीटर के बॉंड्स के विकल्प रखता है। उधारन के लिए मैं 0.1 एंग्स्ट्रॉम सेलेक्ट करूंगी और इस पर क्लेक करें। बॉंड्स की मोटाई में बदलाव पर ध्यान दे। हम परमाणू और बॉंड्स का रंग भी बदल सकते हैं। मैं मोडल में सारे कार्बन परमाणू का रंग पीले से बदलना चाहती हूं। ऐसा करने के लिए पॉप अप मेन्यू खोले और सिलेक्ट पर जाएं। नीचे एलिमेंट पर जाएं और कार्बन पर क्लेक करें। पॉप अप मेन्यू दुबारा खोले और कलर सिलेक्ट करें। फिर एटम्स सिलेक्ट करें और येलो विकल पर क्लेक करें। मोडल में सारे कार्बन्स अब पीले रंग में दिखाई देते हैं। अब देखते हैं कि Bonds का रंग कैसे बदलते हैं। Pop-up मेन्यू खोलें और All सेलेक्ट करें। Pop-up मेन्यू दुबारा खोलें। नीचे Color पर जाएं। Sub-menu से Bonds सेलेक्ट करें। नीचे जाएं और Blue विकल पर क्लिक करें। सारे Bonds अब नीले रंग में हैं। इस इमेज को X, Y और Z Axis और Bounding Box के अंदर पदर्शित कर सकते हैं। Pop-up मेन्यू खोलें, Style सेलेक्ट करें। और Axis विकल पर जाएं। Sub-menu से Pixel Width सेलेक्ट करें। मैं Pixel Width में 3PX चुनूँगी। अब हमारे पास सारी Axis के साथ स्क्रीन पर model है। इमिज के चारों तरफ Bound Box बनाने के लिए Pop-up मेन्यू खोलें। Style तक जाएं और विकलपों से Bound Box सिलेक्ट करें। Pixel Width सिलेक्ट करें और Pixel Width 3PX पर क्लिक करें। स्क्रीन पर हमारे पास Axis के साथ Bound Box में 2 Chloro 1 Propanol का model है। Bound Box को इस पस्च रूप से देखने के लिए हमें Zoom In या Zoom Out करना पड़ सकता है। Image Save करें और Program Exit करें। अब सारांशित करते हैं कि हमने क्या सीखा। इस टुटोरियल में हमने निम्न सीखा। स्क्रीन पर Models को Rotate, Zoom, Move और Spin करना। Model को विभन एंगल से देखना। Display का Style बदलना। परमानों और Bonds का रंग बदलना। हमने निम्न भी सीखा। Model को Axis और Bound Box के साथ प्रदर्शित करना। और Image को भिन फाइल फॉर्मेट्स में सेव करना। नियतकार्य में 3 Amino 1 Propanol का Model बनाएं। Display को Stix में बदलें। Model में सारे Hydrogens का रंग हरे में बदलें। सारे Bonds का रंग पीले में बदलें। आपका फोन नियतकार्य निम्न प्रकार देखना चाहिए। निम्न लिंक पर उपलब्द वीडियो देखें। ये Spoken Tutorial Project को सारा इंशित करता है। अच्छी bandwidth ना मिलने पर आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं। Spoken Tutorial Project टीम, Spoken Tutorials का उप्योग करके कारिशाल आएं चलाती है। उनलाइन टेस्ट पास करने वालों को प्रमाण पत्र देते हैं। अधिक जानकारी के लिए एक रपया contact at spoken-tutorial.org को लिखें। Spoken Tutorial Project, Talk to a Teacher Project का हिस्सा है। यह भारत सरकार के MHRD के ICT के माध्यम से रस्ट्रिय साक्षरता मिशन द्वारा समर्थित है। इस मिशन पर अधिक जानकारी इन्यमने लिंक पर उपलब्द है। IIT Bombay से मैं शुतियार आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुडने के लिए धन्यवाद।